दोस्तों इस वीडियो में हम लोग discuss करेंगे Think and Grow Rich का Chapter 2 जिसका नाम है Desire एक इच्छा जो Richness की तरफ पहला कदम है दोस्तों ये बुक जैसे जैसे आगे बढ़ती जाएगी उतरी ही इंट्रस्टिंग होती जाएगी ये वीडियो बहुत ही इंट्रस्टिंग है बहुत मज़ा आने वाला है शुरू करते है पिछली वीडियो में मैंने आपको Advancy Barnes की बारे में बताया था वो मालगाडी में सफर करके Edison की पास में पहुँचे थे पटे हाल हालत में दिमाग में बस एक ही खयाल था उन्होंने माल लिया था कि वो Edison की बिजनस पार्टनर बनने जा रहे है उनके लिए काम करने नहीं जा रहे है वो पहली बार था जब वो Edison के सामने आकर खड़े हुए थे तब उनकी हालत बहुत कराब थी लेकिन उसके कुछ साल बाद वो वहीं Edison के उसी आफिस में खड़े थे लेकिन अब चीज़े बहुत बदल चुकी थे उनकी इच्छा हकीकत में बदल गई थे वो Edison के साथ में बिजनस कर रहे थे वो इसलिए सक्सेस्फफल हुए अपने इच्छा को हकीकत में बदलने के लिए क्योंकि उन्होंने अपना एक पेक्स गूल चुना अपनी जिन्दगी के पांच साल लगा दिये उन्होंने Edison के लिए सिर्फ एक वर्कर की तरह काम करने में उसके बाद वो जाकर उनकी पार्टनर परें जब उनको एक मौका मिला और वो जिस दिन आये थे Edison के पास में तो जिस ब्रिज से वो आये थे यह मैं सिर्फ बताने के लिए बता रहा हूँ कि जिस ब्रिज से वो आये थे वो ब्रिज उनके जला दिया था वापस जाने का कोई रास्ता ही नहीं छोड़ा खत्म कर दिये सारे रास्ते उस वक्त उनके दिमाग में यह नहीं था कि कोशिश करूँगा वह तो ठीक है नहीं तो कुछ और कर लूँगा कम से कम एक छोटी मोटी नौकरी मिल जाएगी नहीं बलकि यह था कि बनना है तो अडिसन का बिजनस पार्टनर ही बनना है पीछे अटने के सारे रास्ते खत्म कर दिये थे करो या मरो यह मुझे उसी कहाने की याद दिलाता है एक बर क्या हुआ था एक वारियर था उसके सामने एक ऐसी सिच्वेशन आई सामने वाली आर्मी पाउर्फुल थी बहुत सारे सिपाई थे बहुत बड़ी आर्मी थी तो जहाजों की रास्ते वो पहुँचे सामने वाले देश में उत्रे जहाजों से पीछे अपने सारे जहाज जला दिये उस वारियर ने अपने सारे जहाज जलवा दिये अपना सारा सामान उतरवाने की बाद में और अपने बाकी लड़ने वाले साथी वारियर से कहा या आप लोगों ने देख लिया हुआ हमने सारे जहाज अपने जला दिया है अब हमारे पास वापस जिन्दा लोटने का ये की रास्ता है कि सामने अले को हराओ, जीतो और वापस लोटो दूसरा आप्शन नहीं है और वो जीत गए क्योंकि उन्होंने अपने बाकी आप्शन्स खतम ही कर दि शिकागो में ऑक्टूबर 1871 में एक भैंकर आग रगी जिस आग को आप इंटरनेट पर सर्च करके देखना ग्रेट शिकागो फायर की नाम से जाना जाता है इस आग में लग बग तीन सो लोगों की जाने गए सेटी का एक बहुत बड़ा हिस्सा चलकर राक हो गया और उसेरिये के अंदर कुछ व्यापारियों की दुकाने भी दी वो जलने वाली दुकाने उन व्यापारियों की आखों के सामने जलते हुए देखा तो सारे व्यापारियों ने कहा कि चलो कि इस city को छोड़ कर कहीं और चलते हैं जहां पर हमारी जिंदगी हमसाकर कर सकें उनी में से एक व्यापारी था अपने पुराने store की राक की तरफ उसने उंगली दिखाते हुए कहा कि इसी जगे पर मैं दुनिया का great store बनाऊंगा यहीं बनाऊंगा चाहिए कितनी बार भी जल जाए मैं इस city को छोड़ कर कहीं ने जाऊंगा आप लोगों जाना है तो जाओ और वहीं उसका वो store बना ग्रेट store बना और आज भी वहीं खड़ा है जिस बंदे ने ये बात कही थी उसका नाम पता है आपको क्या था अफ़र्ट समझ लो उन लोगों में से जो वहाँ से चले गए वो वो लोग थे जो जिन्दगी में असफल रहने का जन्होंने विकल्प चुना जन्होंने जरा सी असफलता आते ही अपना रास्ता बदल दिया लेकिन ये बंदा डटा रहा ये कहीं नहीं गया पैसा आता है अगर ऐसी इच्छा हो दिल और दिमाग में जो हावी हो जाए तो पैसा आता है चै तरीके यहाँ पर बताएं पैसा कमाने की शे स्टेप्स इस बुक के सेकंड चैप्टर में बहुत जरूरी है थामत एडिसन भी इस बात को मानते थे पहला स्टेप है दिमाग में तै कर लो कितना कमाना है यह नहीं कि धेट सारा कमाना है एक फिक्स अमाउंट तै कर लो कि कितना कमाना है इसके बीचे एक साइकलाजिकल रीजन है जो अगले चैप्टर में जिसकी हम बात करेंगे दूसरा स्टेप है जितना पैसा आप चाते हो उसके बदले में आप क्या दे सकते होगी कि इस दुनिया में कोई भी चीज नहीं है जो मुफ्त में मिलती हो कुछ ना कुछ देना पड़ेगा चाहे टाइम चाहे कुछ भी तीसरा स्टेप है एक फिक्स डेट ताय करो कि इतने टाइम में तो कमाई लोगा ये पक्की डेडलाइन है चौता स्टेप है एक पूरत प्लाइन तयार करो कि किस तरह से होगा और काम में लग जाओ पांचवा स्टेप है ये सब चीजों का एक ब्यौरा बनाओ फिक्स डेट का प्लाइन का जितना पैसा कमाना चाते हो उसका और लास्ट टेप है इस सारे ब्यौरे को दिन में दो बार पढ़ो सुबह और रात अगर वागई पागलपन होगा एक दीवान की होगी कि मुझे पाना ही है मुझे पाना ही है तो मिली जाएगा Thomas Edison भी इन 6 स्ट्रेप्स को मानते थे वो सिर्फ पैसा कमाने के लिए इसमें नहीं मानते थे वो कहते थे कि ये 6 स्ट्रेप्स कुछ भी करवा सकते हैं और इतना बड़ा सैक्रिफाइस भी तुमसे नहीं मांगते ये 6 स्ट्रेप्स उनकी कहने का मतलब था कि बस सब कुछ किस्बत पर मत छोड़ो जो भी सक्सेस्फुल लोग अपने आसपास आप लोग देखते हो वो सब यही सब करके आगे बड़ें सपने देखकर सपने देखना बहुत ज़रूरी है और अब आपकी एज है यह सपने देखने की आज चीज़े बहुत अलग हैं चीज़े बहुत जल्दी जल्दी बदल रही है नई चीज़े मार्केट में आकर आखों के सामने चली जाती है और दुनिया को हर वक्त नया चाहिए तो इस दौर में मौके आते हैं और चले जाते हैं तो ये मौके बढ़ गए हैं कुछ नया सोचो, दुनिया कुछ नया दो क्योंकि दुनिया में वही लोग successful हुए हैं जिन्होंने चुपे हुए मौकों को देखने की एक नजर रखी है उन्हें practically apply किया है इन लोगों से सीखना होगा जैसे कि Edison 10,000 बार unsuccessful होने के बाद में जोटे रहे और बल बनाया राइट ब्रिदर्स हवाई जास बनाया सब ने देखना बहुत जरूरी है उस वक्त इन लोगों के लिए बहुत problems थी क्योंकि उस वक्त लोग इनको बेवकूफ समझते थे पागल समझते थे क्योंकि उस वक्त दुनिया खुद समझदार नहीं थी लेकिन आज लोग समझदार हैं दुनिया समझती है ना inventions को समझती है हर सक्सेस्फुल इंसान ने अपनी जिंदगी में कोई ना कोई बुरा वक्त देखा ही है ऐसे बहुत सारे एक्जामपल्स हैं जैसे कि जॉन बनियन जिस वक्त उन्होंने पेल्ग्रिम्स प्रॉग्रेस नाम की बुक लिखी थी उस वक्त वो जील में थे ओ हन्री कितनी सारी कहानिया पढ़ाई है ओ ही ओ की जील में उन्होंने अपने अंदर का राइटर जगाया चार्ल्स डिकेंस बच्पन में बोतलों पे लेबल चिपकाते थे और वही चीज़े उनकी राइटिंग्स में आप देख सकते हो कि उनकी आत्मा कितनी दुख पाती थी जब किसी बच्चे को वो काम कटते हुए देखते थे हैलन किलर शायद ही ऐसी कोई पर्सनेलिटी होगी इतनी इंस्पारिंग ऐसे ही जौन मिल्टन उस वक्त परड़ाईज लॉस को लिखा जब वो ब्लाइंड हो गय थे बाकी ब्लाइंड लोगों की तरह बैटनी गए ये वो लोग हैं जिन्होंने तब तक हार नहीं माने जब तक वो जीत नहीं गए कोई फर्क नहीं पड़ता फर्क होता है तो किसी चीज की चाहा रखने और उसको पाने की पागलपन में एक विश्वास की mental stage की जरुरत है कि हम तो पालेंगे एक great poet ने क्या खूब लिखा है कि मैंने जिन्दगी से चवन्नी का सौदा किया और जिन्दगी ने उससे ज्यादा मुझे कुछ नहीं दिया शाम को जब मैंने अपनी मजदूरी गिनी तो मैंने कुछ ज्यादा पैसे मांगे कहने का मतलब जिन्दगी हमेशा उतना ही देती है जितना आप मांगोगे लेकिन जिन्दगी के साथ में एक बार अपनी मजदूरी अगर आपने तय कर ली तो उसी पर आपको काम करना पड़ेगा उससे ज़्यादा आपको नहीं मिलता एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूँ एक बच्चे की मैंने पैदा होते ही उस बच्चे को देखा उसके कान नहीं थे डॉक्टर्स बुले उनको बहुत जोर देकर हमने बुलवाया यही बात दिमाग में थी कि यह लाचार नहीं बनेगा वस सोचने लगा कि जो मेरे दिमाग में है इस बच्चे के दिमाग में कैसे डालू कि यह बिना कानों के भी सुन सके दीरे दीरे जब वो इतना बड़ा हो गया कि मेरी बातों को समझ सके तो मैं उसके दिमाग में ये चीज़े डालने लगा कोशिश करने लगा, रास्ते ढूनने लगा इसके सुनने के इसको समझाने लगा कि तू भी ढून, रास्ते ढून किसी को नहीं बताया मैंने मैं अपने बच्चे पर ये एक्सपेरिमेंट कर रहा था हर रोज मैं अपने आप से बोलता था खुद से बोलता था कि मेरा बच्चा लाचार नहीं रहेगा वो थोड़ा सा सुन सकता था मुझे जब वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ तो पता चला वो थोड़ा सा सुन सकता था बस, यही मुझे चाहिए था मैं उसे बढ़ा दूँगा उसके सुनने की कैपसिटी को मैं बढ़ा दूँगा एक दिन मैं एक रिकॉर्ड प्लेयर लाया जिसे देखकर वो पागल सा हो गया उससे जाके चिपक गया अपने दातों से उसे जकड लिया उसके कोने को वो काफी देट तक उसको सुनता था कैसे सुनता था ये पता ने चला सालों बाद मुझे पता चला जिया कि उसके स्रके नीचे की हड़ी पर अपने होट लगा कर अगर मैं बोलू तो वो साफ साफ मेरी बात को सुन सकता था मैंने अपनी बातیں इस तरीके से उसके दिमाग में डालना शुरू खड़ती उसे अलग-अलग कहानिया सुनाता जो उसे पसंद होती और एक कहानी जो मैं उसे बार-बार सुनाता था अलग-अलग तरीकों से क्योंकि मुझे भरोसा था उसे मुझे पर भरोसा था, मुझे उस पर भरोसा था उसने मेरी हर बात मानी मैंने उसे बताया बेटा तो युनीक है तो युनीक है उसके दिमाग में ये चीज भड़ दी कि तू भी अपने बड़े भाई की तरह नियूस पेपर बेच सकता है एक नॉर्मल इंसान की तरह अब दीरे दीरे जैसे जैसे वो बड़ा हुआ तो उसकी बहुत इच्छा हो रही थी कि उसे भी नियूस पेपर बेचना है अपने भाई की तरह लेकिन उसकी मा नहीं मानी एक दोपहर जब हम बाहर गए हुए थे तो वो खुद ही अपने से एक जूते बनाने वाले की पास गया च्छै सेंट्स उधार लिए और बाहर चला गया नियूस पेपर बेचने के लिए उसने नियूस पेपर लिए बेचे लिए बेचे शाम तक वो बेचता रहा और 42 सेंट्स कमा लिए रात को जब हम घर लोटे तो देखा वो सू रहा था बिस्तर पर गहरी नीन में और उसके कमायोए पैसे उसकी हाथ की मुठी में बन थे उसकी मा ने जब उसकी मुठी खोली तो उसकी हाथ में वो सिक्के देखकर वो रूप अड़ी अब अपने बेटे की पहली कमायी को देखकर कौन सी मार होती है बस उसे यही फिगर थी की कैसे इस बच्चे ने अकवार बेचे होंगे कितना रिस्की था लेकिन मैं खुश था कि जो कोशिश की थी कि ये लाचार नहीं बनेगा आज वो कोशिश रंग ला रही है मैंने कभी उसे इशारों की बाशा सीखने नहीं दी उसे हमेशा बोला कि नार्मल इनसान है तो नार्मल लोगों की तरह सुनने की कुशिश कर जब वो कालेज गया तो उसे सुनने की एक मशीन मिली जो मशीन शायद उसकी जिन्दगी का एक टर्निंग पॉइंट थी बहुत हेल्प मिली बहुत हेल्प मिली साफ साफ सुन सकता था अभी कहानी पूरी नहीं हुए अभी तो उसे अपनी कमजोरी को ताकत में बिदलना था वो इस मशीन बनाने वाले को कॉंटेक्ट करता है इससे पहले उसने एक और मशीन ट्राय की थी वो काम नहीं कर रही थी यह मशीन काम कर रही थी तो इसने कॉंटेक्ट किया उस लैटर में पता नहीं क्या एमोशन्स इसने अपने डाले थे उस कमपनी के चीफ इंजीनियर ने इसको अपने पास बुलवा लिया नियू यॉक और लाखों लोगों तक ये उस कमपनी में जाकर अपनी बात पहुँचाना चाहता था एक महीने तक सारी मार्केटिंग उसकी वहां की समझी और दो साल का एक कागस पर प्लान बनाया और कमपनी को दिखाया तो इमिजिटली उस कमपनी में इसको नौकरी मिल गई और फिर इसने काम शुरू कर दिया हजारों अपने जैसे बहरे लोगों की जिंदगी बदलने के लिए अब इस बात ने कोई शक नहीं है कि तुमारी ये कमी नहीं ये तुमारा एडवांटेज है ये डिजायर की पावर जो होती है इच्छा की शक्ती है इसकी बारे में कई लोग समस्ते नहीं है ये वो पावर है जो कबर से उसकी मुर्दे चुरा लेती है मतलब लोगों को मरने नहीं देती मैंने तो अपनी आखों से देखा है इसी पावर का यूज बुक के आगी की चैप्टर्स में बताया गया है बिलहार आज की वीडियो में सतना ही